शबे बरात में नमाज कैसे अदा करेंगे? दो रकात नफिल नमाज प्राक्टिकल करके, यानि पढ़के आपको बताऊंगा कैसे पढ़ते हैं, क्या क्या पढ़ते हैं उसमें और याद रखेगा, शबे बरात में आपके लिए कोई मुतायन नहीं है कि सिर्फ चार रकात, दो रकात, बारा रकात, सो रकात, आट रकात पढ़ना है, ऐसा कुछ नहीं है आप दो दो रकात करके, जतनी ज़्यादा हो सके, पचास रकात आप पढ़ सकते हैं, दो दो रकात करके पढ़ते जाएए, दो रकात पर सलाम पहरते जाएए, जतनी आप से हो सकता है, उतनी ज़्यादा नमाज पढ़िए, क्योंकि हदीस में आता है, नबी करीम ﷺ करेंगे मैं अल्लाह के वास्ते दो रकात नफिल नमाज अदा कर रहा हूं औरत है तो कर रही हूं मेरा रुख कावे शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर कहके हाथ बांग लिए यही एक सवाल का जवाब आपको दे दूँ यह नियत नहीं करेंगे कि मैं शबे बरात की दो रकात न नमाज पढ़ रही हूं या पढ़ रहा हूं अगर इस नियत से आप नमाज पढ़ेंगे शबे बरात की नमाज की नियत से फिर आपकी नमाज भी नहीं होगी इबादत की जगा गुनाह मिलेगा आपको क्योंकि शबे बरात के नाम से कोई नमाज नहिए नAI ह। नहàoय कुछ यह इस तरह की नमाज मिलती है اللہ کے نبی نے عوابین کی نماز تحجد کی نماز توبے کی نماز اسراق چاشت فجر کی زہر کی یہ فرائض نمازیں سنت نمازیں یہ سب نمازیں اللہ کے نبی نے بتائی ہیں لیکن شبہ بنات کی الگ سے کوئی نماز نہیں بتائی ہے اسی لیے صرف نماز پڑھئے نفل نماز جتنا زیادہ ہو سکتا ہے کیسے عدا کریں گے نفل نماز وہی آپ کو کر کے بتانا چاہتا ہوں سب سے پہلے نیت کر لیجئے नियत मैं आपको बता चुका हूँ, अल्लाहु अक्बर खहके हाथ बांद लीजिये, हाँ एक चीज़ और ख्याल करिएगा, मैं जो अभी कुरान की तिलावत करूँगा, सुरह फातिया पढ़ूँगा, या कोई भी पढ़ूँगा, बिस्मिल्ला वगरा पढ़ूँगा, सब अब नियत करने के बाद हाथ बांद लेंगे, हाथ बांद लेंगे सबसे पहले सना पढ़ेंगे, अब जभ सना मौकमल हो जाए, क्या पढ़ेंगे, अब जो है, सबसे पहले would पढ़ेंगे, ताउद क्या है? पिर उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम अब सुर्य फात्या पढ़ेंगे अब सुर्दोब रली हिम वला ताली आमीन बिस्मिल्ही रह्मानिर्रहीम कुल आओ बरब फलक मिन शर्र मा खलक मिन शर्र गासिक इदा वकब मिन शर्र नफातात फिल अकद अब सुर्य फात्या भी पढ़ लिया आपने अब आपने सुर्य भी मिला लिया है कोई भी सुर्या मैंने यहां सुर्य फलक मिला जाए है आप कोई भी सुर्या पढ़ सकते हैं आपके लिए कुछ भी मुकयद नहीं है कि आप यही सुरा पढ़ेंगे तो नमाज होगी वरना नहीं कोई भी आपको जो भी आसान लगे आप वो सुरा पढ़ लीजिए उसके बाद रुकु कुजाएंगे अल्लाह अक्बर सुभाना रब्बी अलादीम सुभाना रब्बी अलादीम सुभाना रब्बी अलादीम समी अल्लाह ली मन हमीदह रब्बना लकल हम्द अब रुकु भी आप कर चुके हैं उसके बाद सजदे को जाएंगे अल्लाह अक्बर सुभाना रब्बी अला सुभाना रब्बी अला सुभाना रब्बी अला अब खड़े होने के बाद आउद बिल्ला नहीं पढ़ेंगे डारे के बिस्मिल्ला शुरू करेंगे इहिदना सिरात मुस्तकीम सिरात लदीना नामता रलेहिम गयर अल्मगदूब रलेहिम वला ताली आमीन बिस्मिल्ह ट्रह्मान इर्हीम अब के राद भी दूसरी रिकात के मुकमल हो गए अब रुकूब जाएंगे फिर वैसे ही जो पहले सिच्टम में आप कर रहे थे अब दूसरी रिकात में आपको बैठना है क्योंके दू रिकात वाली नमाज थी अब दूसरी रिकात में बैठकर अत्हियात पड़ना है दुरूश्री पड़ना है दूआ पड़ना है अब सलम पहरना है ओभी पढ़के बता देता हूँ आपको आप दुरूस्त कर सकें A táhaillatu lillahi wa salabatu wa ttayyibatu Assalamu alaika ayyuhannabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu alayna wa'ala ibadillahi s-salihin Ashhadu an la ilaha illallahu Ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala muhammadan wa ala alimuhammadin Kama sallayta ala Ibrahim Wa ala ala Ibrahima innaka hamidun majid اللہумہ بارک على محمد وعلا آل محمد كما بارکت على إبراہیم وعلا آل إبراہیم إِنَّكَ حَمِيدٌ مَّجِيدٌ اللہумہ إِنِّي دُولَمْتُ نَفْسِي دُلْمًا كَثِيرًا وَلَا يَغْفِرُ الدُّنُوبَ إِلَّا أَنتَ فَغْفِرْلِي مَغْفِرَةً مِّنْ عِنْدِكَ وَارْحَمْنِي إِنَّكَ أَنْتَ الْغَفُورُ الرَّحِيمٍ السلام علیکم ورحمت الله इस तरह करके दो रकात नमाज आपकी मुकमल हो गई, इसी तरीके से आप जतनी नमाज चाहें उतनी नमाज पढ़ सकते हैं और ये भी याद रखेगा, रकात में कोई सुरा मुतायन नहीं है, आप उसी सुरा को, जैसे मैंने अभी पहली रकात में, दूसरी रकात में पढ़ा है, आप अगर चाहें तो सो रकात नमाज दो दो रकात करके पढ़िए और हर रकात में यही सुरा पढ़ते जाएए कोई हरज नहीं, बहुत आसान तरीका है याद रखेगा, नियत कभी गड़बर मत करियेगा, इन्नमल आमाल बिन नियात तमाम की तमाम जो आमाल के दारो मदार हैं, सब नियत पर हैं अगर आपने नियत कर ली कि मैं शबे बरात की नमाज पढ़ रहा हो पढ़ रही हूं, सब बेकार हो जाएगा इसलिए नफिल की नियत से आप जितनी चाहें उतना पढ़िए उसके अलाव जो और नमाजे हैं, जैसे तहजुद की नमाज उस रात में है, अवाबीन की नमाज है उस रात में आप पढ़िए, नफिल नमाज जैसे मैं पढ़ के बताया है, वैसे पढ़ते जाएए, और इसी तरह सुलात तस्वी, तस्वी की नमाज चाहर रकात, वह भी आपको इन्शालला बताऊंगा, उसको भी आप पढ़ते जाएए, इस तरह जतनी नमाज आप से हो सकते है, तौबी की नमाज, सुलात तौबा, उसको भी पढ़ते जाएए, ल्लह ताला हमें आमल की तवफीग दे, वाख रदा वानान, इल्हम्द दिल्ल्ह रुखा रुखा रुथा.